C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत है विज्ञान कविता साथियो आज हम आपके लिए लाए हैं ये कविता कहानी लिटमस की और हाँ साथियो ये कविता लिटमस नामक सूचक के विशे में है ये इस सूचक के इतिहास, श्रोत एवं इसके उपियोग का वर्णन करती है तो आईए सुनते हैं ये कविता कहानी लिटमस की कहानी लिटमस की लिटमस की कहानी तुम्हे है सुनानी बात नहीं है कलपरसों की बरसों है पुरानी लिटमस की कहानी तुम्हें है सुनानी स्पेइन के एलकेमिस्ट अर्नाल्डस डेविला नोवा से तो पहचान है इसकी पुरानी तेरा सुएडी में हुई पहचान अब तुम सबको है बतानी लिटमस की कहानी तुम्हें है सुनानी नोवा ने सबसे पहले जिसका इस्तमाल किया सोलहवी शताब्दी में जाकर नैदरलेंड्स ने प्राप्त किया कहां से किया कैसे किया ये भी तो है तुम्हें बतानी लिटमस की कहानी तुम्हें है सुनानी नैदरलेंड्स की वादियों में छुपा था कहीं लाइकें एक अनोखा पोधा जिसमें हुआ कवक वैशेवाल का लेन देन लिटमस को जब पाया उसमें सत निकाला कवक रोशेला का उससे बैंगनी रंग हुआ आसुजल में उससे बैंगनी रंग हुआ आसुजल में उससे बदला रंग गिरगिट सा अमलीय पदार्थ में उसने बैंगनी रंग अब नहीं रहा रंगा लाल के रंग बैंगनी रंग अब नहीं रहा रंगा लाल के रंग रंग बदरते लिटमस से सभी हो गए दंग बात अजब अब और हुई जब मिला क्षार के संग बात अजब अब और हुई जब मिला क्षार के संग लाल रहा न बैंगनी हुआ नील के रंग खोज हुई भै खोज हुई एक गजब की बात खुली अम लक्षार की पहचान के लिए एक अनोखी जीत हुई इसी जीत की ये कहानी तुम्हे थी बतानी लिटमस की ये कहानी तुम्हे थी सुनानी कैसी लगी कहानी कैसी लगी कहानी कहानी लिटमस की अभी आप सुन रहे थे ये विज्ञान का विता रचना एवं वाचन डॉक्टर रुची वर्मा ध्वन्यंकन बटी लैंग डिंग्डो निर्देशन एवं निर्माण वंधना अरिमर्दन यह कारेक्रम C.I.E.T. N.C.E.R.T. द्वारा प्रस्तुत किया गया